बीबी को पढ़ाने के लिए मैंने लोन लेकर दील का दरवाजा खोल दिया और वो बन गई सपन तो पूरा तूटे गोजिल खान सर के काला से छुटे गोजिल खान सर ने खुद लाइव क्लास में बोला कि तिरान नवे पतियों ने अपनी पत्नियों को इसलिए बुला लिया उनको लगा कि साथ जोती मौरिया के तरह एसडियम बनने के बाद हमारे साथ बीबी के जानी पढ़ाई हा हमके फेर से रहुआ पढ़ाई एसडी ये में हमके खान सर के कोचिंग में पढ़ने वाली इसलिए वापस बुला लिया क्योंकि उनके पति को लगा कि साथ एसडियम जोती मौरिया की तरह उनकी पत्नी एसडियम बनने के बाद दरोगा पुलिस बनने के बाद बेवफा हो जाएंगी और उनको लगा कि साथ से ये पत्निया हमारी अगर खान सर से पढ़कर BPSC की तयारी कर रही है और आने वाले समय में अगर ये DM-SDM दरोगा पुलिस कुछ बन जाती है और बड़े पत पर प्रहुच जाएंगी तो हो सकता है कि SDM जोती मौरिया की तरह हमको भी धोखा दे कर हमारे पीठ पीछे किस से प्यार न रचाले और यही कारण है कि खान सर के कोचिंग में पढ़ने वाले तिरान नवे महिलाओं को उनके पती ने अपनी पत्नियों को इसलिए बुला लिया क्योंकि उनको कहीं न कहीं डर था कैसे एक बेवाफा जोती मौरिया की वज़ा से तमाम पत्नियों को ताना के लिए मैंने लोन लेकर दील का दरवाजा खोल दिया और बन गया सिद्ये मुझे टाटा बाइब बोल दिया वाव वाव सही में तो देखी रहे है आप बहुत दर्द में लड़की सब है बहुत इतनी दर्द में है ना कि मतलब इतनी से सपना सजा कर रखी थी कि आमको हमर सापन तो पूरा तूटे गाजिल खान सरे के काला से छुटे गाजिल एगो ऐसन होगा इलता सब ऐसन ना होई करी भरोसा हमरा पका हतानी रोई रोई हमके फेर से रहुआ पढ़ाई एसा डी ये में हमके बनाई एगो ऐसन होगा इलता सब ऐसन ना होई पटी और पतनी का जो रिस्ता होता ओर भिस्वास के रिस्ता होता है, लेकिन SDM जोती मौरियाई ने अपने पति के साथ बेवपआी करके उस डॉर को तोड़ दिया जो बिस्वास रूपी दोर पर रिस्ते ठीके होते हैं और उसी के लिए जो है, तमाम पतियों ने अपनि पत्नियों को बुलाया, और खांसर के खुदğ लाइक लाश के बला की तिरह नवे पत्नियों पत्नियों को इसलिए बुला लिया, उनको लगा कि सायं जोति उतम चाहिं,만ने के बाद हमारे साथी ब्वाफाई करेंगे, इसलि लिए मैं बोलना चाहूंगा सब पती से बोलना चाहूंगा तम खुलके बोलूंगा इस मुझे कोई डर नहीं लग रहा है बोलने में सुनिए गाविया मैं एक गाना बनाया हूं इबेटी बाचा हावा बेटी पढ़ावा बीबी के जानी पढ़ाई हा हूंगा बदलल जाता समया हूंगा बेला ना छोड़ी के हाथ में जोहनी कापी कलम धर आई हा हूंगा बदलल जाता समया हूंगा बेलना चोगा कापार लिखाई कर के दियाम फडियम ऑपाईलेट कौन बनेगा सुनिए अग्यापी का अच्छा मन सित्ता है हर लड़की आछी नहीं है बुरी नहीं है एक लड़की गलट गलट नहीं है ऐसा मान बिल्कुल ठीक है जरूरी नहीं कि जोती मौरिया गलत हैं तो तमाम पतनिया गलत हो जाएं और तमाम लड़किया गलत हो जाएं हो सकता है कि जोती मौरिया कहीं न कहीं सिर्फ वही समाच को कलंकित की हो बलकि बहुत सारी लड़कियां समात को अच्छा और अच्छाई के तरब ले जाने का प्रयास कर रही है। मैंने आगे लिखा इसमें क्या है। अच्छा और अच्छा और अच्छा और अच्छा और अच्छा प्रयास कर रहे है। खानसर तो बोल रहे थी कि खूद करता हूं तो सबस्क्राइब करता हूं तो उसे में देखा कि बोले कि तिरानबे पत्नियों को उनके पति आप मैंने कोचिंग से लेकर चले गाएं लाख माना करने के बाद भी कि देखिए समझ चाहिए अप लग तो बोल रहेंगे सर्म क्या करें मतलब क्या करें हम मारी पत्नी पास कुछ आपस नहीं बच रहा है तो सभी में खान सर क्या अरिक्स लेंगे खान सर लाइब क्लास में अपने स्टुडेंट को बताते हैं कि मेरे साथ भी धोखा न दे दे इसलिए उन्होंने बीपी यसी की कोचिंग से तिरान नवे पत्नियों का नाम कटवाया और अपने सीधे उन्होंने घर बुलाया खान सर बदाते हैं कि उन्होंने लाख मना किया लेकिन जोती मौरिया की वज़ा से तमाम पति भरोसा कर नहीं मुझको एस डियम बाना दे रहे हैं वो सया दीवाने बनने के बाद तुझको गादाहा बाना दूंगी ही वो सया दीवाने लेकिन सुनिए गाइस में और मैंने बना है जिन से पहिरे लगली मैडम छोड़ी के या पने साड़ी हो या धिकारी मैडम बने गईली अ बना लीन नीमने नारी हो या धिकारी मैडम बने गईली अ कातना लाइकिन के सापनावु जाड़ी हो या धिकारी मैडम बने गईली एक और मने बने बने इसमें लिखा है लेकिन मैंने और बात इसमें कहा है अगर जो लड़की ऐसा कर रही है तो उन पतियों को मैं अभी बोलूँगा बोला चाहूँगा कि मत पढ़ाई अभी भी को अगर जो इसी मन सिकता वाली है जो लड़की इसी मन सिकता वाली है कि नहीं हम पति का इजद करती है अपने परिवार का देखती है उसका पढ़ाई कोई दिगत नहीं है ठीक है लेकिन इसमें एक बात बोला चाहूँगा चलिए इसमें एक बहुत बोलना चाहूंगा एक लड़की बोल रही है हमके खानसर के कलास फेर से जो वाएन का रही है सईया ओइसा ना गुलती हमसे हो ये सडी एम बना ही दो है है सईया वह दर्द में करें बैचारी अब क्या करेंगी वह बस इतना समझे कि एक बेवफा पतनी के बेवफाई पर आज तमाम लाइन में बुलना चाहूंगा तमाम लोग आज चुटकी ले रहे हैं चाहरन में ये बुलना चाहूंगा कि महिले रही है पहिले सरकार में सुचना जारी बाइबा यह मेहन्दी आर्टिस्ट है लेकिन समय मिलने पर यह रैप और गाना भी लिखते हैं और गाना भी लिखते हैं तो उन्होंने कुछ गाना लिखा हुआ तो इस समाज को जगाने के लिए और जो खबर मैंने बताई की खानसर के कोचिंग से तिरान नवे पतियों ने तिरान उनके पतियों ने तिरान नवे पतियों को बुला लिया है तो कहीं न कहीं इसलिए तमाम चीजों पर हम बात कर रहे थे हमारे साथ मेहंदी आर्टिस थे इन्होंने इस गीत को सुना कर तमाम लोगों को दिखाने का बताने का समझाने का प्रयास क्या इस वीडियो को देखने के लिए धन्यबाद जहिन